हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel Knowledge Adda. मैं हूं आशीष सर और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है electric field on the axis of the charge ring. किसी एक रिंग के एक्सिस पर electric field कितना होगा यह निकालना है। और दूसरी बात ये ध्यान रखना है, charge ring की बात की गया, उस रिंग पे यूनिफॉर्मली क्या किया गया, चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, तो उसके एक्सिस पर electric field क्या होगा ये कैलकुलेट करना है हम लोग को। और ये बोर्ड में आता भी है, क्लास ट्वेल्थ के सीबीएसई बोर्ड में बात करें, चाहे यूपी बोर्ड की बात करें, चाहे आईसीएसई बोर्ड की बात करें, तीनों बोर्ड में ये क्वेश्चंस कॉमन से हमेशा पूछे जाते हैं। तो चलिए इसका हम लोग डेरिवेशन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमको निकालना है electric field, electric field on the axis of the, on the axis of the charged ring. तो ये हुआ हेडिंग आपका। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या मतलब है। देखिए मान लीजिए आपके पास एक रिंग हो, ऐसे आपके पास एक रिंग हो और उस रिंग पे क्या हो, यूनिफॉर्मली चार्ज क्या हो, डिस्ट्रीब्यूट हो। उस रिंग पे क्या हो, यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो, उस रिंग पे चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ रहे, ये हो। अब उसके एक्सिस की बात करें, उसके एक्सिस पे कहीं कोई पॉइंट कंसीडर कर लो, कोई पॉइंट पी मान लो, उस पॉइंट पी पे electric field क्या होगा इस रिंग के वजह से, ये आपको कैलकुलेट करना है। एक रिंग, रिंग पे यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूट रहे और आपसे पूछा जाए उस रिंग की वजह से इस पॉइंट पर electric field क्या होगा, तो आपको ये कैलकुलेट करना है, इसका डेरिवेशन करना है। सीधी बात है, अभी हम ब-, आपसे एक छोटी सी बात करने वाले हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट बताने वाले हैं। मान लीजिए आपके पास क्या है कि आपके पास कोई चार्ज क्यू है, क्यू चार्ज कोई रखा हुआ है ऐसे, हम बोले इस चार्ज क्यू से, इस पॉइंट चार्ज क्यू के क्यू से आर डिस्टेंस पर कोई पॉइंट पी हो। हम बोले कोई चार्ज क्यू है, उस चार्ज क्यू से आर डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी हो, तो बताइए इस चार्ज की वजह से उस पॉइंट पे electric field क्या होगा। तो आप बोलोगे सर ई इक्वल टू हो जाएगा के क्यू अपॉन आर स्क्वायर। वैसे क्यू को आप, अ, स्मॉल लिया तो आपने स्मॉल ले लेना है, के क्यू अपॉन आर स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, ये electric field हो जाएगा। फिर से रिपीट करते हैं, एक पॉइंट चार्ज की वजह से किसी डिस्टेंस आर पर पी पॉइंट पर आपसे बोला जाए electric field क्या हो जाएगा, तो electric field जो होगा वो के क्यू अपॉन आर स्क्वायर हो जाएगा। के क्यू अपॉन आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, आपका electric field हो जाएगा।
तो इस बात को ध्यान रखना है, क्योंकि ये पॉइंट चार्ज नहीं है, कई पॉइंट चार्ज हैं, तो उनकी वजह से उस पॉइंट पी पे electric field क्या होगी ये निकालना है। तो चलिए, ऐसे जब क्वेश्चंस आते हैं, मास डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है, तो हम लोग एलिमेंटल कट करते हैं। जब भी, अ, मास कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूट हो, सेंटर ऑफ मास में पढ़े हुए क्लास इलेवेंथ में, बात करें यहाँ पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, इन कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एलिमेंटल कट करते हैं और उस एलिमेंटल कट करने के बाद उसका इंटीग्रेशन कर देते हैं। या फिर हम बोलें कोई एलिमेंट कट कर लो इस पे, इस Ring पे कहीं एलिमेंट कट कर लो, कोई छोटा सा कट कर लोगे आप डी क्यू। अब उस एलिमेंट कट करने के बाद उसका electric field निकाल लो। जब उसका electric field निकल जाएगा, उसका क्या करना, इंटीग्रेट कर देना। तो इंटीग्रेट जब करोगे तो ऐसे कई एलिमेंटल कट के सबके क्या हो जाएँगे, इंटीग्रेशन का मतलब ये होता है एडिशन। तो ऐसे जब एलिमेंटल कट करे रहोगे आपने तो सबका जब इंटीग्रेशन कर दोगे सबका एडिशन हो जाएगा, सबका एलिमेंटल कट का हो जाएगा, ऐसे कई एलिमेंटल कट हो जाएँगे, सबका एडिशन कर देना। ये कहानी हुई। यानी मेन टारगेट हमारा क्या है अभी के लिए, एक एलिमेंटल कट करो उस Ring पे और उसकी electric field निकालो, जो उसकी electric field आएगी उसको इंटीग्रेट कर देना। इंटीग्रेट करने के बाद जो आएगा वो पूरे, पूरे Ring की वजह से या पूरे Ring पे जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हुआ है उसकी वजह से उस पॉइंट पे electric field हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए आपने यहाँ पे एक एलिमेंटल कट किया, आपने बोला डी क्यू है, ये क्या है, डी क्यू है। यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस आप कुछ भी मान लो, एक्स मान लो, आर मान लो, और यहाँ से यहाँ तक की मान लो आप रेडियस, ये क्या मानोगे, रेडियस मानोगे। इस बात को ध्यान देना। इतना हो गया। इतना होने के बाद आप क्या करोगे, आप बोलोगे सर ये यक्स मान लीजिए, यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस, ओ से लेके पी तक के डिस्टेंस यक्स मान लीजिए, और यहाँ से लेके डिस्टेंस ये मान लीजिए आर मान लीजिए। ये आपने कहानी चली। ये एंगल मान लीजिए थीटा। अब देखो अभी की बात करें हम इस, इस डी क्यू की वजह से, इस डी क्यू की वजह से इस पॉइंट पे जो electric field होगा वो क्या होगा, वो डी ई होगा। क्या होगा, डी ई होगा। हमेशा चार्ज से दूर क्या होता है, electric field होता है। हमेशा चार्ज से दूर क्या होता है, electric field होता है। चूँकि ये किसी एंगल से था इसलिए इसका हमने क्या किया, कंपोनेंट निकाला। इसलिए क्या किया हमने, कंपोनेंट निकाल लिया। तो इसका कंपोनेंट जब हम निकाला तो एक इधर निकलेगा कंपोनेंट, एक इधर, इसका इधर कंपोनेंट निकलेगा। ये हो जाएगा आपका, ये थीटा है तो ये भी थीटा, थीटा के साथ जो अटैच होता है उसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। यानी ये क्या हो जाएगा, डी ई कॉस थीटा, और ये क्या हो जाएगा, डी ई साइन थीटा।
असल में डी ई होता क्या है, डी ई की बात करें तो डी ई जो होगा आपका वो हो जाएगा के क्यू, चूँकि डी ई लिए तो K D Q, K D Q upon R square क्या हो जाएगा, ये वो डी ई की वैल्यू हो जाएगी, उस डी की, डी की क्या हो जाएगी, ये electric field हो जाएगी। तो ये सब बातें आपको याद रखनी है, छोटे-छोटे बातें हैं, इनको लेके हम सॉल्व करेंगे। अब देखो ऐसे ही हम बोले सर यहाँ पे जो वर्टिकल कंपोनेंट बनेंगे, ये कंपोनेंट जो बनेंगे, इसके कंपोनेंट आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, जबकि हॉरिजॉन्टल के कैंसिल आउट नहीं होने हैं। ये सीधी सी बात है, हम बात करें तो इस हॉरिजॉन्टल के कंपोनेंट को लेके आप electric field निकालोगे, इसको लेके आप सॉल्व करोगे। तो अभी की बात करें तो अभी क्या करना है, चलिए यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, यहाँ से कर लेते हैं। हम बोले आपके पास जो electric field होगा, जो नेट electric field होगा आपका, वो हो जाएगा integration D E cos theta. हमने बोला था electric field निकालने के लिए, नेट electric field निकालने के लिए हम लोग उस हॉरिजॉन्टल वाले को किसी एक कंपोनेंट को, कंपोनेंट क्यों लिया हमने, क्योंकि ये किसी एंगल से था, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को लेके हमने क्या किया, ये कर लिया। बात करें वर्टिकल कंपोनेंट क्यों नहीं लिया, वर्टिकल कंपोनेंट को इसीलिए नहीं लिया क्योंकि वो आपस में सिमेट्री की वजह से कैंसिल आउट हो जाता है। लिख देते हैं कहीं पे, D E sine theta is cancel out due to symmetry, due to symmetry, यानी ये डी ई साइन थीटा क्या हो जाएगा, ऊपर भी रहेगा नीचे रहेगा, क्या हम कैंसिल आउट हो जाएगा। हमारे पास बचेगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वही क्या होगा, उसी का हम लोग निकाल लेंगे नेट, वही निकल के आ जाएगा। तो डी ई की जगह क्या रखोगे आप, डी ई की जगह K D Q upon R square into cos theta. K D Q यहाँ से वैल्यू हमने बताया ना, डी ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, डी ई की वैल्यू K D Q upon R square हो जाएगा। ये पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव कर रहा है और उस पॉइंट चार्ज की वजह से electric field ये होगा, इस पॉइंट चार्ज की वजह से electric field होगा ये होगा। चलिए आप देखो के कांस्टेंट है, आर कांस्टेंट है और थीटा भी कांस्टेंट। आप देखोगे के कांस्टेंट, आर भी कांस्टेंट, ये स्मॉल are भी कांस्टेंट है, कहीं चेंजिंग नहीं हो रही है। कहीं भी जाओगे आप, कहीं भी जाओगे, ऐसे देखो इस आर की बात करें, यहाँ पे आओ, ये ऐसे है, एक Ring है, ऐसे है। आप मान लो छाता के तीली, ये ऐसे छाते के तीली, अम्ब्रेला का ये स्टिक मान लो ऐसे, तो आप मान लो ऐसे ही हर एक पॉइंट से क्या होगा, उसकी डिस्टेंस जो होगी यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, सब डिस्टेंस are वही है। आर क्या होगा, वो सेम होगा, और आर सेम होगा तो वो आर क्या होगा, कांस्टेंट हो गया, यानी के अपॉन आर स्क्वायर को बाहर निकाल लिया। कॉस थीटा, कॉस थीटा भी कांस्टेंट होगा, सबके लिए थीटा कांस्टेंट होगा। तो आप बोलोगे के cos theta into R क्या हुआ, कांस्टेंट निकले, क्या बचा, डी क्यू बचा। और D Q, D Q, D Q को इंटीग्रेट करोगे, कितने भी डी क्यू हैं पूरा आपने क्यू डिस्ट्रीब्यूट किया था। मान लो आप कैपिटल क्यू क्या किए थे, वो चार्ज आपने Ring पे डिस्ट्रीब्यूट कर रखा था, वो किसने में डिवाइड हुआ था, डी क्यू, डी क्यू में डिवाइड हुआ था वो, तो पूरे डी क्यू को जब इंटीग्रेट कर लेंगे तो कैपिटल क्यू बन के आ जाएगा। तो ठीक है, हम बोल सकते हैं K Q upon R square into cos theta, K Q cos theta, K Q upon R square into cos theta. अब देखो कॉस थीटा की बात करें, यहाँ पे कॉस थीटा की जो वैल्यू होगी ना, आपको पता है कॉस अपॉन हाइपोटेनस, यानी एक्स वाई क्या हो जाएगा, और साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, लेकिन इसकी यूज नहीं है, इसकी यूज नहीं है।
थीटा बेस क्या
यहाँ पे क्या है, बेस अपन, हम लोग कॉस थीटा की जरूरत है, हम लोग क्या लगेंगे, कॉस थीटा के यूज करेंगे, यानी एक्स वाई क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे जहाँ कॉस थीटा, यहाँ पे क्या करो, उसको पुट कर दो, K Q upon R square into X upon R. तो आप, आपका जो आ जाएगा K Q X upon R cube, ये आ जाएगा आपका ई नेट। क्या आ जाएगा आपका, ई नेट आ जाएगा, ये भी हो जाएगा ई नेट आपका। लेकिन ऐसे टर्म हम लोग इसका यूज़ नहीं करते हैं, थोड़ा सा आगे इसको, आगे इसको एक्सपेंड करेंगे और इसको अच्छे से ओपन करेंगे। तो इतना नोट कर लीजिए, पस करके नोट कर लीजिए। चलिए, उम्मीद करते हैं, उम्मीद करते हैं आप इसको नोट कर लिए होंगे। थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हैं इसको, तो इसको इरेज कर रहे हैं हम। तो इसमें क्या ध्यान देने वाली बातें हैं, इसमें ध्यान देने वाली बातें ये हैं कि सर डी क्यू क्या होगा, बिहेव, पहला बात behave like point charge, point charge. इसमें हमने क्या किया, डी क्यू को एकदम बिहेव किया, ये पॉइंट चार्ज का बिहेव किया, उसलिए हमने इसको लेके ऐसे सॉल्व किया। दूसरी बात, बात करें R small R X and theta is constant, ये तीनों चीज क्या थे, कांस्टेंट थे। और तीनों चीज क्या थे, कांस्टेंट। थीटा भी कांस्टेंट था, आर भी कांस्टेंट है, एक्स भी कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है। तीसरी बात हम बोले डी ई क्या हुआ, डी ई साइन थीटा क्या हुआ, कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल ड्यू टू सिमेट्री। ये तीन चीजें आपको ध्यान में रखने की जरूरत है, यानी ये तीन चीजें हुई हैं। D Q behave like point charge, उसको लेकर डील किए हैं। R small R capital R X और थीटा क्या था, कांस्टेंट था इस कंडीशन में, और डी साइन थीटा क्या हुआ, कैंसिल आउट हो गया सिमेट्री की वजह से। तो चलिए आगे और नोट करते हैं। ये तो कॉमन से हुआ, थोड़ा सा इसको एक्सपेंड करते हैं क्योंकि ऐसे फॉर्म में नहीं आता है, थोड़ा सा इसको और फॉर्म, फॉर्मेट में चेंज करते हैं। यहाँ से देखिएगा, थोड़ा सा इसको हम इरेज कर रहे हैं इसको भी।
चलो चलिए अब या, अब यहाँ से इसको और मॉडिफाई करते हैं थोड़ा सा। इसको मॉडिफाई जब करोगे तो आप सीधे सी बात पर एक बार फिर से लिख लो इसको, ई नेट इक्वल टू हो जाएगा K Q X upon R cube. हम इस स्मॉल are को रिमूव करके हम यक्स और कैपिटल आर के टर्म में लाना चाह रहे हैं। तो हम बोले आर स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, तो आप बोलोगे R square plus X square होगा। भाई ये 90 डिग्री है तो ये आर स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, R square plus X square, Pythagoras theorem से। हम बोले आर क्या हो जाएगा, तो आप बोलोगे R square plus X square under root हो जाएगा। ठीक, हम यहाँ अंडर रूट को रिमूव करें तो क्या हो जाएगा, R square plus X square power one by two हो जाएगा। ये बात सबको क्लियर हुआ होगा। चलिए अब एक काम करते हैं, जहां पे ये आर है उसकी जगह पे ये वैल्यू पुट कर देते हैं, तो आपके पास आ जाएगा ई नेट आ जाएगा K Q X upon R square plus X square power one by two और power to the power cube. यानी आपके पास जो ई नेट आ जाएगा वो आ जाएगा K Q X upon R square plus X square to the power three by two. This is the final formula, this is the final derivation. ये आपका फाइनल डेरिवेशन हुआ, ये फाइनल आपका डेरिवेशन हुआ। ये क्या है, ये है electric field, electric field due to या फिर electric field on the axis of the charged ring. किसी चार्ज रिंग के, चार्ज रिंग के एक्सिस पर, किसी चार्ज रिंग के, देखो एक्सिस, चार्ज रिंग ऐसे है, ऐसे ये रिंग है, ये रिंग आपने पकड़ रखा है, उसके एक्सिस पर, उसके एक्सिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, तो आप बोलोगे sir K Q X upon R square, capital R square है वो रेडियस है, कैपिटल आर क्या है, रेडियस है, R square plus X square to the power three by two. This is the electric field on the axis of the charge ring. तो बेटा इसको अच्छे से कर लेना, तैयार कर लेना, हमने एकदम एकदम आप शॉर्ट में करने की कोशिश किया है और समझाया भी अच्छे से। आपको जहाँ भी डाउट हो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना।